हाय, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity to community में स्वागत करता हूं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि heikin ashi candle और नॉर्मल कैंडल में क्या डिफरेंसेस है, दोनों में से कौन सा कैंडल बेहतर है, heikin ashi candle बेहतर है या फिर नॉर्मल कैंडल बेहतर है। अगर आप दोनों में से किसी एक कैंडल को इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आपको heikin ashi candle का इस्तेमाल करना या फिर नॉर्मल कैंडल का इस्तेमाल करना, या फिर क्या हम दोनों कैंडल को एक साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस दोनों कैंडल के रिगार्डिंग जो भी आपका क्वेरी होगा या जो भी आपका कंफ्यूजन होगा उन सब का आंसर आपको इस वीडियो में मिलता हुआ दिखेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हम लोग डेली अपने चार्ट में नॉर्मल कैंडल के ऊपर बात ही करते हैं और उसमें कुछ ज़्यादा नहीं है। सबसे पहले यहाँ पे हम heikin ashi candle के ऊपर आते हैं और सबसे पहले हम heikin ashi candle के बिहेवियर को समझने की कोशिश करते हैं कि हमें क्या इंडिकेशन देता है। सबसे पहले अगर आपका अप ट्रेंड है तो वहाँ पे heikin ashi candle कैसा फॉर्म करेगा, वो आपका ग्रीन कैंडल फॉर्म करेगा। यानी अगर आप heikin ashi candlestick use करते हैं तो आप ट्रेंड को ईजिली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अगर आप नॉर्मल कैंडल में ट्रेंड को आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे हैं तो वहाँ पे आप heikin ashi candle use कीजिए। कैसे यूज करना है और क्या डिफरेंस है वो मैं आपको चार्ट पे भी चल के आगे बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले इसके बिहेवियर को समझने की कोशिश कीजिए। तो जब भी आपका मार्केट अप ट्रेंड में रहेगा, heikin ashi candle आपका क्या फॉर्म करेगा, open equal to low form करेगा और कैंडल कलर क्या होगा, कैंडल कलर आपको ग्रीन देखने को मिलेगा। और जब भी आपका डाउन ट्रेंड रहेगा तो उस टाइम पे क्या होगा, उस टाइम पे heikin ashi candle आपको रेड कलर का देखने को मिलेगा और वहाँ पे open equal to high formation form करता हुआ दिखेगा। तो इसके जरिए आप अप ट्रेंड और डाउन ट्रेंड को ईजिली आइडेंटिफाई कर सकते हैं अगर आप heikin ashi candle use करते हैं तो। दूसरा, ये हमें क्या इंडिकेशन देता है, अगर ग्रीन कैंडल का जो लेंथ है वो ज़्यादा है तो that means to जो बुलिश फोर्स है यानी जो बायर्स है वो उनमें स्ट्रेंथ काफ़ी ज़्यादा है। यानी heikin ashi candle सिर्फ आपको अप ट्रेंड या डाउन ट्रेंड ही नहीं दिखाता बल्कि बायर्स और सेलर्स के स्ट्रेंथ को भी इंडिकेट करता है। अगर कैंडल का जो लेंथ है वो ज़्यादा, that means to buyers बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, बायर्स में बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ है। वहीं अगर रेड कैंडल का जो लेंथ है वो ज़्यादा है, that means to यहाँ पे बियरिश फोर्स है, मतलब सेलर्स का जो स्ट्रेंथ है वहाँ पे हमें ज़्यादा देखने को मिलेगा। ये हमें क्लियर कट इंडिकेशंस यहाँ से पता चल रहा है। तो यहाँ पे आपने heikin ashi candle के बिहेवियर को देख लिया। अब हम यहाँ पे इसके कैलकुलेशंस के ऊपर फोकस करते हैं कि heikin ashi candle फॉर्म कैसे होता है। इसका कैलकुलेशन नॉर्मल कैंडल से थोड़ा सा अलग होता है। यहाँ पे आपको सारा कुछ लिखा हुआ, अब मैं आपको थोड़ा सा चार्ट भी दिखा देता हूँ। सबसे पहले इसका ओपनिंग पॉइंट हम कैसे कैलकुलेट करते हैं, यानी ये ओपन कहाँ पे होगा, प्रीवियस कैंडल का जो भी ओपनिंग प्राइस है और क्लोजिंग प्राइस है उसको हम दो से डिवाइड करते हैं, तब जाके हमें यहाँ पे ओपनिंग पॉइंट मिलता है। और क्लोजिंग पॉइंट की बात करें तो करंट कैंडल का जो भी ओपन हाई लो क्लोज होता है उसको हम लोग फोर से डिवाइड करते हैं, तब जाके यहाँ पे मुझे क्लोजिंग प्राइस मिलता है। और हाईएस्ट और लोएस्ट पॉइंट में कुछ नहीं है, जो भी हाईएस्ट पॉइंट रहता है वो हाई बन जाता है, जो भी लोएस्ट पॉइंट रहता है वो लो बन जाता है। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन लग रहा होगा, यहाँ पे आप फॉर्मूला देखिए। अब यहाँ पे आपको ज़्यादा क्लियरिटी के साथ सब कुछ समझ में आ रहा होगा और आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट लेके भी रख सकते हो, लेकिन यहाँ पे मैनुअली कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं है। आपको किसी भी ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म के चार्ट पे जाना और वहाँ पे आपको heikin ashi candle automatically form होता हुआ दिख जाएगा, मैनुअली कैलकुलेट नहीं करना। लेकिन आपको यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखना है कि इसमें हम ज़्यादा एवरेज यूज़ करते हैं। सबसे पहले जो ओपनिंग पॉइंट होता है वो किसका एवरेज होता है, प्रीवियस कैंडल का ओपनिंग और क्लोजिंग का एवरेज रहता है, और जो क्लोजिंग पॉइंट रहता है वो करंट कैंडल का ओपन हाई लो क्लोज का एवरेज रहता है। यानी यहाँ पे चार क्राइटेरिया होता है, ओपन हाई लो क्लोज, इन चारों को ऐड करके फोर से डिवाइड करते हैं। यानी यहाँ पे हम एवरेज के ऊपर ज़्यादा फोकस करते हैं, इसलिए ये हमेशा ट्रेंड को इंडिकेट करता है, मार्केट में अभी अप ट्रेंड है या डाउन ट्रेंड है या फिर कोई ट्रेंड नहीं है। चलिए अब हम चार्ट पे चलते हैं और दोनों के बीच में जो एक्चुअल डिफरेंस है उसको हम और अच्छे तरीके से आइडेंटिफाई करने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे हमने बुकिश लैंग्वेज में देख लिया, हो सकता है कुछ लोगों को कंफ्यूजन होगा। अब यहाँ पे हम लाइव पे आते हैं और देखते हैं प्रैक्टिकल में क्या डिफरेंस। सबसे बड़ा डिफरेंस आपको लास्ट ट्रेडिंग सेशन ही देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे हम नॉर्मल कैंडल यूज कर रहे हैं। नॉर्मल कैंडल में देखिए प्राइस आपका गैप अप लिया है और यहाँ पे हमें क्लियर कट पता चल रहा है कि प्राइस आपका गैप अप ओपन हुआ है और इस बीच में गैप फॉर्म होता हुआ हमें क्लियर कट यहाँ पे दिख रहा है। लेकिन अगर हम यहाँ पे heikin ashi candle पे आते हैं, यहाँ पे अगर हम heikin ashi candle पे आए, देख सकते हैं ये आपका heikin ashi candle है और ये आपका थर्ड ऑफ जून का डेट का है। अब यहाँ पे आपको कहीं से भी गैप अप नहीं दिखेगा, आपको दिखेगा कि प्राइस यहाँ पे ओपन हुआ और यहाँ पे क्लोज हुआ है, जबकि ऐसा हुआ नहीं। एक्चुअली में हुआ क्या था, मार्केट गैप अप ओपन दिया था। मतलब ये मार्केट के एक्चुअल सिचुएशन को आपको नहीं दिखाएगा। अगर आप इसमें बाद में स्टडी करोगे तो ये आपको कुछ और बताएगा, ये बताएगा कि भाई इस प्राइस पे ओपन हुआ था और इस प्राइस पे क्लोजिंग दिया था, लेकिन ऐसा हुआ नहीं था। मार्केट आपका इसी प्राइस के करीब ओपन हुआ था, यानी गैप अप ही ओपन हुआ था, जो गैप आपको ये डिनोट नहीं करता है। और यहाँ पे हमें क्लियर कट अप ट्रेंड का इंडिकेशन दिख रहा है, क्योंकि इसके बाद देख सकते हैं क्लियर कट आपको ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन देखने को मिला था। तो एक यहाँ पे डिमेरिट है कि आपको जो एक्चुअल सिचुएशन है वो यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलेगा। तब हम यहाँ पे इसके बारे में और डिटेल से बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले बता देते हैं कि heikin ashi candle किनको यूज़ करना चाहिए और जो न्यूट्रल कैंडल है या फिर नॉर्मल कैंडल वो किनको यूज़ करना चाहिए। अगर आप कैंडल स्टिक में रिसर्च करना चाहते हैं या फिर आप डिफरेंट कैंडल के पैटर्न को आइडेंटिफाई करना चाहते हैं और सीख रहे हैं, तो रिसर्च करने के लिए सबसे बेहतर आपका न्यूट्रल कैंडल, नॉर्मल कैंडल, क्योंकि ये आपको एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन देता है कहाँ पे बायर्स ने कौन सा कैंडल फॉर्म किया, कहाँ पे क्या कुछ हुआ, ये सारा एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन आपको ये नॉर्मल कैंडल देगा, जो कि हमें heikin ashi candlestick से नहीं मिलेगा। तो अगर आपको कैंडल स्टिक के बारे में थोड़ा सा नॉलेज है और आप डीप रिसर्च करना चाहते हैं या नॉलेज गेन करना चाहते हैं, तो उसके लिए न्यूट्रल कैंडल, नॉर्मल कैंडल बेहतरीन है। लेकिन अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हैं और आप इंट्राडे ट्रेडिंग करना चाहते हैं और आप इन सारे कैंडल स्टिक के जरिए, इन नॉर्मल कैंडल स्टिक के जरिए ट्रेंड को आइडेंटिफाई नहीं कर पाते हैं, तो फिर आपके लिए कौन सा बेहतर ऑप्शन होगा? तो फिर आपके लिए जो बेहतर ऑप्शन होगा वो होगा heikin ashi candle, क्योंकि ये आपको ट्रेंड को क्लियर कट आइडेंटिफाई करके देगा, यानी रेडीमेड ट्रेंड आइडेंटिफाई करके देगा और कहाँ पे क्या कुछ करना वो आपको पता करके देगा। तो चलिए इस कैंडल को यहाँ पे हम थोड़ा सा और अच्छे तरीके से समझने की कोशिश करते हैं ये हमें कैसे आइडेंटिफाई करके देता है। सबसे पहले अगर आप heikin ashi candle use करते हैं तो यहाँ पे आपको दो बातों का ध्यान रखना पड़ता है। सबसे पहला तो यहाँ पे आपको कैंडल के लेंथ के ऊपर फोकस करना पड़ेगा। क्यों फोकस करना उसके ऊपर अभी हम जस्ट बात करेंगे, लेकिन सबसे पहला पॉइंट है कि यहाँ पे कैंडल का लेंथ देखना है, कैंडल का लेंथ के ऊपर फोकस करना। दूसरा, अगर प्राइस आपका अप ट्रेंड जा रहा तो यहाँ पे हमें देखना है कि open equal to low form हो रहा है या नहीं हो रहा। अगर प्राइस आपका डाउन ट्रेंड जा रहा तो यहाँ पे हमें देखना है कि open equal to high form हो रहा है या फिर नहीं हो रहा। बस आपको यही दो पॉइंट देखना है heikin ashi candle में, और इसके जरिए आप इजीली ट्रेंड को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। कैसे, चलिए यहाँ पे हम एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। थर्ड ऑफ जून को मार्केट ओपन हुआ था गैप अप, और उसके बाद बहुत सारे लोग यहाँ पे इसको ब्रेकआउट समझ के ट्रैप हुए थे। लेकिन अगर आप यहाँ पे heikin ashi candle use करते तो आप ट्रैप से बच सकते थे। कैसे, हमने पी बी टी पे क्या देखा था, अगर कैंडल का लेंथ ज़्यादा हो that means to buyers का स्ट्रेंथ ज़्यादा है, अगर कैंडल का लेंथ कम हो रहा है that means to buyers का स्ट्रेंथ कम हो रहा है। यहाँ पे आप देखिए पहला कैंडल का लेंथ ज़्यादा है, उसके बाद कम हुआ है, उसके बाद कम हुआ, उसके बाद कम हुआ, यानी कैंडल का लेंथ कम हो रहा और ये हमें क्या दिखा रहा है कि बायर्स का स्ट्रेंथ कम हो रहा है। यानी यहाँ पे हम क्लियर कट बोल सकते हैं कि बायर्स यहाँ पे कमजोर हो रहे हैं, और जैसे ही बायर कमजोर होते हैं तो स्ट्रांग कौन होते हैं, मार्केट में दो ही लोग होते हैं, सेलर्स। बायर्स कमजोर हुए तो स्ट्रांग कौन होगा, सेलर्स यहाँ पे स्ट्रांग हुआ। और जैसे ही सेलर्स यहाँ पे स्ट्रांग हुआ, हम क्या करेंगे, अगर हम गलती से भी बाय पोजीशंस लेते तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम क्लियर कट एग्जिट कर लेंगे, यानी यहाँ पे निकल जाएंगे। मतलब जो ट्रैप में आप फंस सकते थे न्यूट्रल कैंडल के बेसिस पे, वो ट्रैप में आप heikin ashi candle के बेसिस पे नहीं फंस सकते थे। यहाँ पे क्लियर कट इंडिकेशन दिया है। पहला तो ये हो गया। दूसरा पॉइंट दूसरा पॉइंट क्या है, अगर अप ट्रेंड है तो open equal to low pattern का फॉर्मेशन होना चाहिए। जैसे ये पैटर्न ब्रेक होगा अप ट्रेंड में, वैसे हम क्या करेंगे, यहाँ से एग्जिट करेंगे, चाहे लॉस हो या प्रॉफिट में हो या फिर हम कॉस्ट टू कॉस्ट हो। जैसे ही open equal to low pattern break हुआ और उसके बाद आपका दूसरा वाला कैंडल फॉर्म हुआ तो वहीं पे हम एग्जिट करेंगे। अब यहाँ पे देखिए मार्केट क्या कुछ कर रहा है, मैं क्लियर कर देता हूँ। Open equal to low form किया है, यहाँ पे भी ओपन इक्वल टू लो, यहाँ पे भी ओपन इक्वल टू लो। अब यहाँ पे देखिए ओपन इक्वल टू लो ये चौथा कैंडल फॉर्म नहीं किया, मतलब अब यहाँ पे हमें सतर्क हो जाना क्योंकि जो पैटर्न है वो ब्रेक हो गया। अब जैसे ही यहाँ पे ग्रीन कैंडल यानी इसका अपोजिट कैंडल फॉर्म होगा, that means to red candle form होगा, यहाँ पे हम एग्जिट करेंगे। अगला रेड कैंडल फॉर्म हुआ, यहाँ पे हम क्या करेंगे, एग्जिट करेंगे। तो दो पॉइंट जो मैंने आपको ध्यान देने बोला था, पहला और दूसरा, दोनों पॉइंट हमें यहाँ पे ट्रैप से बचा रहा, क्लियर कट हमें इंडिकेशन दे रहा है कि यहाँ पे बायर्स में स्ट्रेंथ नहीं बचा और यहाँ पे आपको निकलना है। जबकि यही सिचुएशन को अगर हम न्यूट्रल कैंडल पे देखें यहाँ पे देखिए ग्रीन ग्रीन फिर रेड रेड फिर ग्रीन ग्रीन ग्रीन, यानी यहाँ पे हमें कोई भी क्लियर कट इंडिकेशन नहीं मिल रहा है कि मार्केट यहाँ से गिरने वाला है या फिर ऊपर जाने वाला है। जबकि हम heikin ashi candle पे आते हैं तो यहाँ पे हमें क्लियर कट इंडिकेशन दे दे रहा है कि यहाँ पे मार्केट जो है इसमें बायर्स का स्ट्रेंथ कम हो रहा है। अब यहाँ पे दो चीज़ ध्यान देना जो कि मैंने बताया है, और इस चीज़ को आपको हमेशा फॉलो करना अगर आप heikin ashi candle use करना चाहते हैं तो। अप ट्रेंड जब भी रहे आपको ओपन इक्वल टू लो देखना। अभी मैं आपको एग्जांपल भी बताऊंगा। जैसे ही ये पैटर्न ब्रेक करे आपको एग्जिट कर लेना। पैटर्न ब्रेक होने के बाद अगर अपोजिट कैंडल फॉर्म होता इंस्टेंट एग्जिट मारिए। डाउन ट्रेंड है तो open equal to high form हो रहा है, जैसे ही open equal to high pattern break हो अपोजिट कैंडल बने इंस्टेंट एग्जिट मारिए किसी से पूछे बिना। तो यहाँ पे हम एग्जांपल देखते हैं। यहाँ पे देखिए ये लगभग ओपन इक्वल टू हाई है, open equal to high, open equal to high, open equal to high. तो जो भी लोग यहाँ पे सेल करें, यहाँ पे सेल करें या कहीं पे भी सेल करें, जैसे ही इस लेवल पे क्या हुआ पैटर्न ब्रेक हुआ है और उसके बाद हम वेट करेंगे अगला ग्रीन कैंडल फॉर्म होने का। जैसे ही अगला ग्रीन कैंडल फॉर्म हो आप कहीं पे भी सेल किए हो यहाँ पे आपको एग्जिट करना। उसके बाद मार्केट थोड़ा सा आपका रेंज पकड़ा है, रेंज पकड़ने के बाद वापस से ये open equal to high form करके नीचे साइड की तरफ जा रहा, अगला ग्रीन कैंडल बना, आपने कहीं पे भी सेल किया हो यहाँ पे क्या करना आपको एग्जिट कर लेना है। उसके बाद वापस से आपको ये open equal to high form किया, हाई फॉर्म किया, हाई फॉर्म पैटर्न ब्रेक हुआ, ग्रीन कैंडल, यहाँ पे हमें एग्जिट कर लेना है। उसके बाद वापस से open high, open high, open high, open high, open high, open high, यहाँ पे ब्रेक हुआ क्लोजिंग का टाइम, और इंट्राडे में ट्रेडिंग करते हैं तो क्लोजिंग का टाइम आपको एग्जिट करना ही है। तो इसके बेसिस पे आप एक परफेक्ट इंट्राडे स्ट्रेटजी भी सेटअप कर सकते हैं। बस आपको एक ही चीज़ देखना, अगर सेंटिमेंट निगेटिव है, ट्रेंड निगेटिव है, open high open high form हो रहा तब तक हम अपना सेल पोजीशंस कंटिन्यू रखेंगे। जैसे ये पैटर्न ब्रेक किया और उसका अपोजिट कैंडल फॉर्म हुआ, यहाँ पे हम मार्केट से निकल जाएंगे। इससे पहले भी आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैं आपको ग्रीन कैंडल में दिखाना चाहूँगा। अब यहाँ पे देखिए प्राइस ऊपर जा रहा, लेकिन ऊपर जाने में हमने क्या बोला था कि यहाँ पे open equal to low pattern बनना चाहिए तभी हम ट्रेड लेंगे। यहाँ पे open equal to low pattern नहीं बन रहा, यहाँ पे हम ट्रेड नहीं लेंगे। मार्केट ऊपर गया लेकिन यहाँ पे हम ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करेंगे। अब देखिए यहाँ पे देखिए क्या हुआ, open equal to low, open low, open low, open low. अब यहाँ पे पैटर्न ब्रेक हुआ और जैसे ही पैटर्न ब्रेक हुआ, चाहे आप यहाँ पे बाई कीजिए या फिर यहाँ पे बाई कीजिए, आपको यहाँ पे निकलना पड़ेगा, यहाँ पे आपको एग्जिट करना पड़ेगा। उसके बाद वापस से यहाँ पे open low, open low, open low, open low form हुआ है और यहाँ पे रेड कैंडल फॉर्म करते हैं यहाँ पे हम एग्जिट कर देंगे। तो यहाँ पे क्लियर कट है, ज़्यादा कुछ नहीं करना। अगर आप heikin ashi use करते हैं तो दो चीज़ आपको ध्यान देना, कैंडल का लेंथ और ओपन इक्वल टू लो। अगर आप कैंडल के लेंथ पे भी जाएंगे, यहाँ पे देखिए कैंडल का लेंथ अच्छा खासा है, यहाँ पे इंक्रीज हुआ, फिर यहाँ पे आपका देख सकते हैं कैंडल का लेंथ डिक्रीज हुआ, और जैसे कैंडल का लेंथ डिक्रीज हुआ हम क्या, तो यहाँ पे हम क्या मानेंगे कि बायर्स का स्ट्रेंथ कम हुआ, और यहाँ पे हमें बायर्स का स्ट्रेंथ जैसे ही कम हुआ, अगर हमने बाई किया तो एग्जिट कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने आपको जो दो कंडीशन बताया था, पहला क्या था ओपन इक्वल टू लो और उसके साथ साथ open equal to high situation.
और इसके साथ साथ क्या देखना है, कैंडल का जो लेंथ है वो आपको देखना है। ये दो चीज़ देखेंगे तो आप इजीली आसानी से heikin ashi candle के बेसिस पे ट्रेड कर सकते हैं। और आगे heikin ashi candle के बेसिस पे जो भी ट्रेडिंग स्ट्रेटजी है उसके ऊपर हम आगे और भी बात करेंगे। वहीं अगर हम न्यूट्रल कैंडल या नॉर्मल कैंडल की बात करें तो इसके ऊपर हम डेली बात ही करते रहते हैं। ये आपको exact point to point information provide करता है। इसके लिए आपको कैंडल स्टिक के बारे में इंफॉर्मेशन आना चाहिए, तभी आप यहाँ पे इसके बेसिस पे निकाल सकते हैं। यानी आपको चार्ट के बारे में थोड़ा डिटेल इन्फॉर्मेशन होना चाहिए, तभी आप इसके बेसिस पे कोई कंक्लूजन निकाल सकते हैं। जबकि heikin ashi candle आपको थोड़ा सा चार्ट का जो एनालिसिस है, कैंडल का जो एनालिसिस है वो आसान करके बनाता है। लेकिन अगर आप heikin ashi candle use करें या फिर न्यूट्रल कैंडल या नॉर्मल कैंडल यूज करें, दोनों क्या बताता है, दोनों आपको पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन बताता है किसका, बायर्स और सेलर्स के बीच में जो फाइट हो रहा है उसका ये विजुअल रिप्रेजेंटेशन करता है। तो यहाँ पे हम क्या समझने की कोशिश करते हैं, यहाँ पे हम बायर्स और सेलर्स के बिहेवियर को समझने की कोशिश करते हैं। ये पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन तो है, वो हमें कोई काम का नहीं है, लेकिन इसके साथ साथ ये बायर्स और सेलर्स का बिहेवियर भी बताता है और वही बिहेवियर हम इन डेप्थ एनालिसिस करके, चाहे न्यूट्रल कैंडल हो या heikin ashi candle हो, वो समझने की कोशिश करते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आपको न्यूट्रल कैंडल या फिर नॉर्मल कैंडल या फिर heikin ashi candle का जो डिफरेंस है वो आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा। और यहाँ पे आपको एक और चीज़ ध्यान रखना है कि इसके ऊपर हम और भी आगे वीडियो बनाएंगे, यानी heikin ashi candle पे हम आगे और भी वीडियो बनाएंगे और उसके ऊपर जो भी ट्रेडिंग स्ट्रेटजी है वो हम फॉर्म करके आपको बताएंगे। तो इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा, ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा। अदरवाइज आप वीडियो को मिस भी कर सकते हैं। सो that's all friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।